मानसून के साथ भैंसों का ब्यात शुरू होते ही भैंसों की खरीद फरोख्त शुरू हो गई। भैंसों को खरीदते समय तथा एक जगह से दूसरे जगह ले जाते समय इन बातों का ध्यान रख लें, आपको कभी भी उसके अंदर भैंस के अंदर नुकसान नहीं होगा। सभी पशुपालक साथी एवं मेरे प्यारे पैरावेट भाइयों को राम राम। आपके अपने YouTube channel Rama vet and dairy Gyan पर आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको पता है, मानसून शुरू होते हुए लगभग जुलाई के अंदर भैंसों का ब्यावत पड़ जाता है। तो इस टाइम पे बहुत से मेरे साथी हैं वो खरीद बिक्री शुरू कर देते हैं। भैंसों को एक जगह से दूसरे जगह पर ले लाना ले जाना, एक जगह से दूसरी जगह सप्लाई करना, ये काम शुरू हो जाता है। तो इस काम में साथियों जो बहुत से अनुभवहीन साथी हैं उनको नुकसान भी लग जाता है। तो आज साथियों हम आपको कुछ टिप्स बताएंगे, मैनेजमेंटल टिप्स, और उसी के साथ आपको कुछ मेडिसिन और सप्लीमेंट बताएंगे, जिससे आप अगर भैंसों की खरीद फरोख्त करते हो, एक जगह से दूसरी जगह उसका transport करते हो, तो आपको कभी भी नुकसान नहीं होगा। ये बात लिख के देता हूँ साथियों। तो ये चीज़ साथियों जानने के लिए वीडियो के अंदर लास्ट तक बने रहें, क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। तो चलिए साथियों वीडियो शुरू करते हैं। साथियों आपको सबसे पहले दो बात ध्यान में रखनी है भैंसों को transport से संबंधित, कि भाई भैंस को लंबी दूरी से लाना है, ले जाना है, उसको कहीं भेजना है, तो लंबी दूरी पे अगर भेजना है तो उस समय आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये, आप पशु को ले जाते हो तो उसको अगली जगह ले जाते ही उसको पूरा खाना पाना ना दें। उसको ये नहीं है कि जाते ही भरपेट खिला दिया पिला दिया, उसको कम खिलाएं, धीरे धीरे शुरू करें। दूसरी चीज़ साथियों, उसको जाते ही आपको, जैसे आपने गाड़ी में से उतारी, उतार के उसको बांधी, उसको पानी नहीं पिलाना, आपको न कुछ खिलाना है, उसको आप 250 से 500 ग्राम गुड़ खिला दें। साथियों 250 से 500 ग्राम गुड़ खिला दें, बहुत ही बढ़िया एनर्जी बूस्टर है, पशु बीमार नहीं होगा। और जो पशु जैसे परेशान होता है, जो स्ट्रेस में आता है पशु यातायात की वजह से, transport की वजह से स्ट्रेस में आता है, वो भी ठीक हो जाएगा। तो साथियों ये दो बात तो है इसकी मैनेजमेंट से संबंधित। अब बात आती है दवाइयों की, कि जैसे लंबे सफ़र में पशु को लाना ले जाना होता है तो क्या उसको आप क्या उनसे सप्लीमेंट दें, क्या दवाई दें जिससे आपको डॉक्टर को बुलाने की जरूरत ना पड़े और पशु अपना प्रोडक्शन भी ना तोड़े, अच्छे प्रोडक्शन पर रहे। तो साथियों सबसे पहले आपको लंबे सफ़र से जो पशु आता है और जो ज़्यादा परेशान होता है या ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाता है, तो उसको स्ट्रेस से फ्री करने के लिए एनर्जी बूस्टर देना पड़ता है। एनर्जी बूस्टर आप कोई भी ले लें, जैसे आर बूस्टर है या फिर जैसे हर्बल, ये शक्ति धारा आता है, पतंजलि का हर्बल आता है, तो कोई भी आप एक एनर्जी बूस्टर लेके उसको 100 ml सुबह, 100 ml शाम को पिलाएं। उसी के साथ जब पशु ताज़ा ब्याया हुआ हो या फिर पशु ब्याने वाला हो, तो साथियों उस स्थिति में बहुत ही ज़्यादा संभावना बनती है पशु के अंदर जो स्ट्रेस है यातायात की वजह से, transport की वजह से स्ट्रेस आने से पशु कैल्शियम तोड़ देता है। तो उससे बचाने के लिए आपको साथियों 12-12 घंटे गैप से 300-300 ml की जो कैल्शियम जेल आती है वो भी पिलानी है। वो आप 4 जेल पिला दें 2 दिन, या फिर 4 से 5 जेल पिला दें आप 12-12 घंटे गैप से। तीसरी चीज़ साथियों, जब पशु हल्का लंगड़ा के चलता है या सफ़र के अंदर उसके पेन जब बॉडी के अंदर होता है, तो उस स्थिति को आपको हल करने के लिए आपको हमेशा अपने पास निमोसोलाइड पैरास्टामोल बोलस रखने चाहिए या एसिक्लोफेन पैरास्टामोल बोलस रखने चाहिए, जो आप पशु को 2 बोलस एक बार दे दें। ये आपको डेली देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक बार आप 2 बोलस दे दें तो ताकि जो सफ़र में परेशान हुआ वो आप पशु का एकदम फ्री हो जाए। और चौथी चीज़ साथियों, कई पशु जैसे लंबे सफ़र से आने के बाद जैसे खाना पीने चलने के अंदर दिक्कत करते हैं, तो आप फ्लोरा से एक जो बोलस आते हैं वो 2 बोलस सुबह 2 बोलस शाम ऐसे करके 2 से 3 दिन दे सकते हैं। इससे क्या है कि इसके अंदर लाइव यीस्ट कल्चर होते हैं और जो एंजाइम्स होते हैं उनकी वजह से पशु को भूख भी लगेगी और अच्छे से जुगाड़ी करेगा, तो पशु अपना प्रोडक्शन कम नहीं करेगा, पूरे प्रोडक्शन पे रहेगा। तो साथियों ये कुछ बातें और सप्लीमेंट और मेडिसिन थी कि जब पशु को लंबे सफ़र में आप लाते ले जाते हैं तो इन बातों का ध्यान रखें और ये सप्लीमेंट आप हमेशा अपने पास रखें। आपको कभी भी डॉक्टर को बुलाने की ज़रूरत नहीं होगी। ताज़ा ब्याया हुआ पशु है, लंबे सफ़र से आएगा वो बीमार नहीं पड़ेगा। तो साथियों वीडियो पसंद आए तो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी तक यह जानकारी पहुंचे। लाइक करें और अगर कोई शिकायत और सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताएं। ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।